वीज़ा गुरु के नाम से आप फेमस तो हैं ही, लेकिन साथ ही आप इसलिए भी फेमस हैं कि 100 परसेंट वीज़ा देने का आप दावा करते हैं। इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, एक्सपीरियंस है, कम से कम मतलब 10-11 साल का एक्सपीरियंस मेरे को हो चुका है कनाडा में। सो जो जब आप कोई काम रेगुलरली करते हो, ठीक है, डीपली आपका, क्योंकि मैं मैम ऐसा ऐसे काम नहीं कि पैसा कमाने के लिए इस इंडस्ट्री में आया हूँ, मेरा शौक है लोगों का फ्यूचर बनाने का। क्योंकि मेरे साथ ऐसा हो, जब आज से 15-20 साल पहले जब मैंने अपना स्टडी वीज़ा अप्लाई किया था तो किसी एजेंट ने ऐसी पैसा और ख़राब कर दिया था काफ़ी कुछ, तो मैंने फिर सोचा कि मैं किसी और के साथ ये चीज़ें नहीं होने दूंगा।
बहुत सारे एजेंट्स हैं जो स्टूडेंट्स को ऐसा बोलते हैं वो जेन्युइन है, वो एजेंट नहीं है और वो डायरेक्ट पे करवाते हैं। ऐसी चीज़ें मार्केट में हो रही है, ये फ्रॉड वो प्रोसेस कैसे करते हैं?
मैडम, बहुत बड़ा ये कह सकते हैं कि एक तरह का स्कैंडल कह सकते हैं हम इसको, ठीक है, एक माफिया है इमिग्रेशन। हमारी इंडस्ट्री में भी माफिया है, जैसे आपको पता है कि तकरीबन हर इंडस्ट्री में गलत लोग होते हैं, ठीक है, तो वर्क परमिट के नाम पे बहुत बड़ी ठगी चल रही है।
सर, ऐसे बहुत से लोग हैं जो कनाडा वर्क परमिट के बारे में नहीं जानते हैं, तो उनको आप कुछ जानकारी दें।
सबको यही एडवाइस करना चाहूँगा कि किसी कंपनी से आप अप्लाई ना करें, अगर अप्लाई कर रहे हैं तो प्रॉपर लीमिया वगैरह को ऑनलाइन चेक करें। ऐसे ही नहीं कि किसी को भी आप 5 लाख दे दिया, किसी को 10 लाख। हमारे पास कॉल्स आती हैं कि सर हमारे साथ फ्रॉड हो गया, हेल्प करो, तो इसमें हम भी क्या कर सकते हैं, क्योंकि लोग कैश पेमेंट दे के आते हैं।
पीटी की फाइल एसडीएस में 10 अगस्त से लगेगी, इसके बारे में क्या कुछ है?
सो फ्रेंड्स, ऐसा है मैम कि 10 अगस्त कहा जा रहा है कि एसडीएस में आ जाएगा पीटी, ठीक है, लेकिन इसका कोई भी आ, मतलब कह नहीं सकते आएगा नहीं आएगा। लेकिन आज की डेट में पीटी को हम एसडीएस में लगा रहे हैं, 5.5 पे हम वीज़ा ले रहे हैं, 2 मॉड्यूल्स में five five band only one module में हमने वीज़ा ले रखा है, ठीक है। तो हम अभी से एसडीएस में लगा के वीज़ा ले रहे हैं और यकीन मानिए बहुत ही अच्छा सक्सेस रेट जा रहा है। आप इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम को फॉलो करें वीज़ा गुरु गुरप्रीत पे, वहाँ पे आपको अनबिलीवेबल यूनिक स्टोरीज मिलेंगी, ठीक है। तो अभी से हो चुका है, मैं तो ये समझता हूँ एसडीएस जो नॉन एसडीएस की फाइल्स हैं वो एसडीएस में लग के वीज़ा आ रहा है उनका।
सर, फ्रॉड से किसी को बचना है और अगर कोई स्टूडेंट आपके पास आता है तो इसकी इंश्योरिटी है कि वो कोई फ्रॉड में नहीं फंसेगा?
जी मैम, 110% श्योरिटी है मैम, क्योंकि आ, हम पहले अवेयर करते हैं, राइट, कि आपने कैसे अपनी फीसिस वगैरह पे करनी है।
नमस्कार, मैं हूं भव्या और आप देख रहे हैं Sky News Punjab. स्वागत है आप सभी का हमारे शो फ्लाई विद स्काई में। Today we have with us expert और guru from one and only trusted company Visa Guru Study Abroad. Sir, कैसे हैं आप? सर को गुरु के नाम से जाना जाता है, वीज़ा गुरु के नाम से लोग जानते हैं, लेकिन इसके पीछे की सच्चाई क्या है वो हम जानने के लिए सर से ये तीखे सवाल पूछेंगे। सर, आपको वीज़ा गुरु से लोग जानते हैं, आप काफ़ी फेमस हैं, तो आप क्या कहना चाहेंगे? आपने खुद ही इस नाम को रख लिया या फिर लोगों ने आपको ये नाम दिया है?
नहीं, एक्चुअली मैम ऐसे था कि जब मैंने कंपनी स्टार्टअप का सोचा तो कोई एडवर्टाइजमेंट वाली कंपनी आई और उनसे मैंने पूछा कि क्या नाम हम रखें अपनी कंपनी का, तो उन्होंने बोला कि सर आपका सक्सेस रेट क्या है। तब मैं फ्रीलांसर काम करता था, तो मैंने अपने रिजल्ट्स वगैरह दिखाए उनको, तो बोले कि सर वीज़ा गुरु ये नाम बहुत अच्छा सूट करेगा आपके। तो फिर वीज़ा गुरु गुरप्रीत के नाम का चैनल चला यूट्यूब, काफ़ी व्यूज़ मिले, मतलब काफ़ी फेमस हुए, वीडियोस वगैरह वायरल हुई। उसके बाद इंस्टाग्राम वीज़ा गुरु गुरप्रीत के नाम से चला और then जो कंपनी का नाम है वो है वीज़ा गुरु स्टडी अब्रोड। जी
सर, वीज़ा गुरु के नाम से आप फेमस तो हैं ही, लेकिन साथ ही आप इसलिए भी फेमस हैं कि हंड्रेड परसेंट वीज़ा देने का आप दावा करते हैं। इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
मैम देखिए, एक्सपीरियंस है, कम से मतलब दस ग्यारह साल का एक्सपीरियंस मेरे को हो चुका है कनाडा में। सो जो जब आप कोई काम रेगुलरली करते हो, ठीक है, डीपली आपका, क्योंकि मैं मैम ऐसा ऐसे काम नहीं कि पैसा कमाने के लिए इस इंडस्ट्री में आया हूँ, मेरा शौक़ है लोगों का फ्यूचर बनाने का। क्योंकि मेरे साथ ऐसा हो, जब आज से पंद्रह बीस साल पहले जब मैंने अपना स्टडी वीज़ा अप्लाई किया था तो किसी एजेंट ने ऐसे ही पैसा और ख़राब कर दिया था काफ़ी कुछ। तो मैंने फिर सोचा कि मैं किसी और के साथ ये चीज़ें नहीं होने दूंगा। सो मैं इसीलिए पूरी डेडिकेशन से मतलब काम करता हूँ और मेरे को मैडम शौक़ है इस चीज़ का, वीज़ा लगवाने का।
सर, काफ़ी स्टूडेंट हैं जो फ्रॉड के हाथ आ जाते हैं, लेकिन अगर आपका काम जेन्युइन है, इस चीज़ पे लोग कैसे ट्रस्ट करें? इंश्योरिटी इस चीज़ की क्या है?
मैडम इसमें कुछ ज़्यादा कोई आ, हम नहीं कह सकते, कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसमें, कोई सिंपल फार्मूला है कि जैसे ही आप अपनी फीस, अपना वीज़ा अप्लाई करते हो, फीस अपनी पे करनी होती है, तो आप अपनी फ़ी अपने अकाउंट से डायरेक्टली टू कॉलेज करें, ठीक है। अगर पैकेज है तो पैकेज में तो चलो अलग चीज़ होती है, एजेंट खुद फीस पे करता है। अगर आप पब्लिक कॉलेज ले रहे हैं तो आपको डायरेक्टली फ़ी पे करनी चाहिए वन ईयर की, जीआईसी डायरेक्टली करनी चाहिए। जैसे ही आप ये फीसिस जैसे ही आप डायरेक्टली करते हो तो कभी भी आपके साथ फ्रॉड होता नहीं। फ्रॉड वहाँ होता है जहाँ पे जो एजेंट है वो अपने अकाउंट में फ़ीस और जीआईसी डलवा लेता है। सो कोई गुंजाइश ही नहीं है किसी तरह का फ्रॉड होने की। जी
सर, बहुत सारे एजेंट्स हैं जो स्टूडेंट्स को ऐसा बोलते हैं वो जेन्युइन है, वो एजेंट नहीं है और वो डायरेक्ट पे करवाते हैं, ऐसी चीज़ें मार्केट में हो रही है। ये फ्रॉड को प्रोसेस कैसे करते हैं?
मैडम बहुत बड़ा ये कह सकते हैं कि एक तरह का स्कैंडल कह सकते हैं हम इसको, ठीक है। एक माफिया है इमिग्रेशन, हमारी इंडस्ट्री में भी माफिया है। जैसे आपको पता है कि तकरीबन हर इंडस्ट्री में गलत लोग होते हैं, ठीक है। तो वर्क परमिट के नाम पे बहुत बड़ी ठगी चल रही है, ठीक है। एक हज़ार पैसे लेके एक करोड़ तक की ठगी चल रही है। हालांकि कुछ वर्क परमिट वगैरह कुछ नहीं होता, मैं ऑन कैमरा बोल रहा हूँ, ठीक है। अगर आपने वर्क परमिट करना है तो आपके पास एक्सपीरियंस चाहिए, फाइव बैंड चाहिए, ठीक है। देन एक आपको एम्प्लॉयर चाहिए फ्रॉम कनाडा जो आपको लीमिया जॉब ऑफर प्रोवाइड करवा सके। लेकिन यहाँ पे मार्केट में क्या हो रहा है कि पच्चीस हज़ार दे दो, बीस हज़ार दे दो, उसमें हम आपका वर्क परमिट करवाते हैं, अपने पेमेंट भी सैलरी में से डिडक्ट करवानी है। तो ये बहुत बड़ा फ्रॉड है। सेकंड फ्रॉड है मैम विजिटर वीज़ा। बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो अपने रेंट वगैरह पे कर रहे हैं फ्रॉम विजिटर वीज़ा। सो ऐसी होटल बुकिंग पे वो वीज़ा अप्लाई कर देते हैं, ठीक है। पचास हज़ार लाख दो लाख फंड शो के नाम पे ले लेते हैं ऐसे बहानेबाजी करके। तो ये वर्क परमिट और विजिटर वीज़ा का बहुत बड़ा हमारे इमीग्रेशन इंडस्ट्री में माफिया चल रहा है मैम।
सर ऐसे बहुत से लोग हैं जो कनाडा वर्क परमिट के बारे में नहीं जानते हैं, तो उनको आप कुछ जानकारी देते हैं?
मैं सबको यही एडवाइस करना चाहूँगा कि किसी कंपनी से आप अप्लाई ना करें। अगर अप्लाई कर रहे हैं तो प्रॉपर लीमिया वगैरह को ऑनलाइन चेक करें। ऐसे ही नहीं कि किसी को भी आप पाँच लाख दे दिया, किसी को दस, हमारे पास कॉल्स आती हैं कि सर हमारे साथ फ्रॉड हो गया, हेल्प करो, तो इसमें हम भी क्या कर सकते हैं, क्योंकि लोग कैश पेमेंट दे के आते हैं, ठीक है। तो मैं सबको एडवाइस करूंगा कि आप वर्क परमिट लीमिया अगर लेना चाहते हैं तो डायरेक्टली कॉन्टैक्ट करें कनाडा, या किसी बहुत ही अच्छी कंपनी हो, जेन्युइन हो, उसके रिव्यू वगैरह गूगल पे जाके चेक करो, ठीक है। आपको पता चल जाएगा। बिल्कुल सिंपल है कि गूगल पे जाओ, कंपनी का नाम डालो, रिव्यूज चेक करो, पता लग जाता है कंपनी कैसी है।
सर हमारे भी काफ़ी फ्रेंड्स हैं, स्टूडेंट्स हैं जिनकी कनाडा की वीज़ा रिजेक्ट हो जाती है, इसके बारे में?
रिजेक्शन, रिजेक्शंस मैम क्या है कि पच्चीस पच्चीस तीस तीस साल ओल्ड जो कंपनियां हैं, तीस तीस साल ओल्ड कंपनियां हैं, उनका सक्सेस रेट मैंने बिल्कुल कह सकते हैं कि माइनस में देखा हुआ है। रीज़न बिहाइंड के न्यू स्टाफ होता है, ठीक है, नंबर ऑफ केसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, वो सही अच्छे तरीके से फाइल को रिप्रेजेंट ही एम्बेसी में नहीं कर पाते, ठीक है। तो हम जैसे ही हमारे पास रिफ्यूज़ल वाले केसेस ज़्यादा आते हैं तो हम उसको आ, हमारी डेडिकेटेड टीम है, एक एक्सपर्ट लॉयर्स का पैनल है, तो जैसे ही आप फाइल अच्छे से रिप्रेजेंट करते हो definitely you will you can get your visa.
Sir PTE की फाइल एसडीएस में 10 अगस्त से लगेगी, इसके बारे में क्या कुछ है?
सो फ्रेंड्स, ऐसा है मैम कि 10 अगस्त कहा जा रहा है कि एसडीएस में आ जाएगा पीटीई, ठीक है।
लेकिन इसका कोई भी अ, अ, मतलब कह नहीं सकते आएगा नहीं आएगा। लेकिन आज की डेट में पीटीई को हम एसडीएस में लगा रहे हैं, 5.5 पे हम वीज़ा ले रहे हैं, टू मॉड्यूल्स में five five band only one module में हमने वीज़ा ले रखा है, ठीक है। तो हम अभी से एसडीएस में लगा के वीज़ा ले रहे हैं और यकीन मानिए बहुत ही अच्छा सक्सेस रेट जा रहा है। आप इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम को फॉलो करें वीज़ा गुरु गुरप्रीत पे, वहाँ पे आपको अनबिलीवेबल यूनिक स्टोरीज मिलेंगी, ठीक है। तो अ, अभी से हो चुका है, मैं तो ये समझता हूँ एसडीएस जो नॉन एसडीएस की फाइल्स हैं वो एसडीएस में लग के वीज़ा आ रहा है उनका। जी।
आप अपने इंस्टाग्राम हैंडल के बारे में कुछ जानकारी दें ऑडियंस को कि वो आपके आपसे बात कर सके, कांटेक्ट कर सके।
सो फ्रेंड्स, मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट है वीज़ा गुरु गुरप्रीत, वहाँ पे आपको पता चलेगा कि अ, क्या हमारा सक्सेस रेट है, ठीक है, क्यों वीज़ा गुरु कहा जाता है। सो बेसिकली सो यूट्यूब को भी आप फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं वीज़ा गुरु गुरप्रीत पे, क्योंकि वहाँ पे आपको यूनिक और बिल्कुल जो content, natural content, true content मिलता है मैडम, ठीक है, जो ट्रेंड चल रहा है, ठीक है। तो किसी तरह का कोई फेक या किसी को मिसगाइड नहीं मैं करता,
कोई एडिटेड चीज़ें नहीं है, जेन्युइन चीज़ें हैं।
बिल्कुल हंड्रेड एंड टेन परसेंट जेनुअन चीज़ें हैं मैडम जी।
सर आप वीज़ा गुरु के नाम से इतने फेमस हैं, लोग आपको इतना जानते हैं, आपका काम भी इतना अच्छा चल रहा है, इसके बाद फिर मार्केट में इतना एडवर्टीज़मेंट और होल्डिंग्स लगवाने की क्या ज़रूरत पड़ गई आपको?
ठीक है मैम। सो होर्डिंग्स आपने कहाँ देखे मैम?
लुधियाना, चंडीगढ़, मोहाली, बहुत जगह देखा है मैंने।
लगे हैं, ठीक है। सो मैम, ये मतलब इसका ये मतलब नहीं है कि हम ऐड कर रहे हैं होर्डिंग्स लगवा रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमारी ये कंपेनिंग चल रही है। सो आई थिंक कोई punjab हरियाणा का ऐसे एरिया नहीं होगा जहाँ पे हमारा होर्डिंग नहीं लगा होगा। बेसिकली क्या होता है कि मैम ब्रांड को इस्टेब्लिश करने के लिए, कि इमेज के लेवल को बनाने के लिए, ठीक है। अब, अब मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, मेरे को याद आ गया कि कोक वाली कंपनी है, पेप्सी है, ठीक है, इनको कोई ज़रूरत नहीं है ऐड करने की, राइट। वो आप देखिए कितने कितने अ, वो मतलब कि ब्रांड एम्बेसडर बनाते हैं, ठीक है, हायर करते हैं जो बड़े स्टार हैं, राइट। सो बच्चे से लेके बूढ़े तक को पता है कि पेप्सी कोक क्या है, लेकिन फिर भी वो ऐड करते हैं। सो मैम, मैं चाहता हूँ कि जो मेरा ब्रांड है वो किसी लेवल पे जाए। सो ये नहीं है कि वहाँ से होर्डिंग से लोग कॉल करके मेरे को केस देते हैं या ऐसा, वो तो ऐसे ही चल रहा है, रेफरेंसेस से काम बहुत हो रहा है। लेकिन एक आप ब्रांड को स्टैब्लिश प्रॉपर करने के लिए और इमेज अपने लेवल को बनाने के लिए मैडम कर रहे हैं।
सर फ्रॉड से किसी को बचना है और अगर कोई स्टूडेंट आपके पास आता है तो इसकी इंश्योरिटी है कि वो कोई फ्रॉड में नहीं फंसेगा?
जी मैम, hundred and ten percent surety है मैम, क्योंकि अ, हम पहले अवेयर करते हैं, राइट, कि आपने कैसे अपनी फीसिस वगैरह पे करनी है।
तो आ, मैं तो कह, मैं तो कहता हूँ अगर देखिए अगर आप कोई छोटी सी चीज़ भी लेने जाते हो मार्केट में, राइट, तो आप चार पांच शॉप्स पे जाके ट्राई करते हो, फिर आप कोई चीज़ बाय करते हो, परचेज करते हो, राइट। तो इमिग्रेशन आप जहाँ पे 20-25 लाख लगा रहे हो, ठीक है, वहाँ पे तो आपको चाहिए कि आप कम से कम 10 एजेंट्स के पास जाएं, उनके रिव्यू सोशल मीडिया पे उनका क्या लेवल है, ठीक है, क्या रिजल्ट्स हैं उनके, वो ज़रूर चेक करें, उसके बाद हमारे पास आएँ।
वीज़ा गुरु अब आईलेट्स शुरू करने जा रहे हैं, आईलेट्स सेंटर, तो उसके बारे में हम पूछते हैं इनसे कि क्या कुछ नया इस बार वीज़ा गुरु आईलेट्स सेंटर में सबके लिए देने वाले हैं।
जी सो मैम, आईलेट्स सेंटर हम नेक्स्ट मंथ ओपन कर रहे हैं। सो रिनोवेशन का काम चल रहा है,
सर कोई टेंटेटिव डेट की किस डेट को ओपन हो सकता है?
बस कमिंग सून कह सकते हैं मैम, ठीक है, मतलब विद इन ट्वेंटी डेज या ट्वेंटी फाइव डेज हो जाएगा, क्योंकि रेनोवेशन का कोई पता नहीं कितना टाइम वो लगाएंगे। तो मैम इसमें सेक्टर सेवनटीन में हम इतनी ऐसी क्वालिटी देंगे जो बड़े से बड़े इंस्टीट्यूट भी नहीं दे रहे, ठीक है। उनकी फीसिस बहुत ज़्यादा हाई हैं, हम फीस भी अपनी बहुत लो टू लो रखेंगे और क्वालिटी हाई टू हाई रखेंगे, ठीक है। सो मैंने एक इनिशिएटिव लिया है कि गरीब जो बच्चे हैं उनको आइलेट्स करवाई जाए, उनको कनाडा भेजा जाए, ठीक है। सो अभी भगवान की कृपा है, इस्टेब्लिशमेंट है हर तरह की, जो मतलब ज़िंदगी में चाहिए था सब मिल चुका है। लेकिन अब मेरे को ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा डोनेशन की जाए, किसी बच्चों लाइफ बनाई जाए बच्चों को जो नहीं जा सकते, ठीक है। सो लगे हुए हैं मैडम, देखते हैं आगे।
आपका कहने का मतलब है कि जो फाइनेंशियली वीक भी हैं जो स्टूडेंट, वो भी अब कनाडा जाने का सपना देख सकते हैं अगर वो वीज़ा गुरु के पास आते हैं तो।
जी बिल्कुल देख सकते हैं मैम, क्योंकि आइलेट्स हम लो टू लो कॉस्ट में करवाएंगे, ठीक है। और जो फीस है कॉलेज की वो भी <clears throat> एक सेमेस्टर के साथ वीज़ा लगवाएंगे। सो कर रहे हैं ऐसा कुछ कि कम बजट में स्टूडेंट चला जाए जो गरीब नहीं जा सकता। और आप देखिए सभी सीबीएसई बोर्ड हैं, ठीक है, सेवन बैंड है, किसी के एट बैंड है, लेकिन वो पैसे की वजह से नहीं जा सकते। मार्केट में बहुत से एजेंट बैठे हैं, कहते हैं जी हम इन्वेस्टमेंट करेंगे, लेकिन वो भी बहुत बड़ा फ्रॉड कर रहे हैं, ठीक है, लोन के नाम पे पच्चीस पैंतीस हज़ार ले रहे हैं, ठीक है। सो हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे, हम चाहते हैं कि हम हंड्रेड परसेंट जेन्युइन काम करके बच्चों का भला किया जाए मैडम, ज़्यादा से ज़्यादा।
जो ऑडियंस अभी आपको देख रही है, आप क्या उन्हें बता सकते हैं कि मिनिमम बैंड कितना होना चाहिए जिससे आप वीज़ा लगवाते हो स्टूडेंट?
Madam five point five in one module, in two modules का हम वीज़ा लगवाते हैं। अगर फाइव बैंड वन मॉड्यूल है, ओवरऑल सिक्स है तो भी वीज़ा लग जाएगा। पीटी फिफ्टी फाइव अबव चाहिए, वीज़ा लगेगा। आपकी परसेंटेज फोर्टी फाइव है, ठीक है, ओवरऑल फोर्टी फाइव है तो भी वीज़ा लगेगा। So low to low profile का हम वीज़ा लगवाते हैं मैम।
तो जिन्हें भी वीज़ा लगवाना है तो सर के पास ज़रूर आए। सर आप अपना एड्रेस ज़रूर बताएं।
जी सो मैम मोस्टली तो पता ही है सबको सेक्टर सेवनटीन डी में, बाकी आप गूगल कर सकते हैं वीज़ा गुरु स्टडी अब्रॉड या वीज़ा गुरु गुरप्रीत के नेम से, वहाँ पे आपको रिव्यूज़ मिल जाएंगे, हमारा सारा रिजल्ट ही मिल जाएगा वीज़ा गुरु स्टडी अब्रॉड है क्या।
धन्यवाद सर, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा और आप देखते रहें Sky News Punjab. धन्यवाद।